नमस्कार ग्यान बिहार का में आपका स्वाकत है इस वीडियो में हम आपको बिहार से जुरे 11 से सवाल बताएंगे जो कि बिहार की सभी परिक्षाम में पूछी जाती है दोस्तों इस वीडियो में आपको बिहार की वर्तमान इतिहास और कई रुचकतत्यों से जुड़े सवाल और उसकी जवाब दोनों मिलने वाले हैं इसलिए कर आप बिहार से जुड़े सामान ग्यान सी रुपर होना चाहते हैं तो आप हमारे इस वीडियो को अंतर जरूर देखे साथ साथ आप सबी से अपील है कि इस वीडियो को ज्याद से ज्यादा ग्रूप में शेयर भी जरूर करें तो चले देखते हैं कि आप कितने सवालों के सही जवाब केस कर पाते हैं सवाल नमर एक किस वेद में सबसे पहले बिहाड के मगद हिस्से का नाम उलिखित हुआ था ए रिगवेद बी यजुरवेद सी सामवेद डी अथरववेद इसका सही जवाब है डी अथरववेद सवाल नमर दो बिहाड में पहली बार विधान सभा चुनाव कब हुआ था इसका सही जवाब है बिहाड में रभी फसल कब बोई जाती है इसका सही जवाब है ए अक्टूबर नवंबर में सवाल नमर चार पूरवी चंपारन जिले का मुख्याले कहा है इसका सही जवाब है ए मोतिहारी बेतिया था हाजीपूर डी छपड़ा इसका सही जवाब है ए मोतिहारी सवाल नमर पाच बेरिया जनजाती बिहार के किस जिले में पाई जाती है ए अररिया बी जहानाबाद सी मुंगेर डी बेगुसराई इसका सही जवाब है C. मुंगेर सवाल नमबर 6 पटना की किस मंदिर को जल्ले का महादेव मंदिर भी कहा जाता है A. छोटी पाटन देवी मंदिर B. महावीर मंदिर C. बड़ी पाटन देवी मंदिर C. श्रीतला माता मंदिर सवाल नमबर 7, इनमें से कौन बिहार में एक अग्रने उध्योग है? A. लाख उध्योग B. कागज उध्योग C. लकडि उध्योग D. इनमें से कोई नहीं सवाल नमबर 8, गुप्त काल में मगद के किस राजा ने महराज धिराज की उपादी धारन की थी? A. समुद्र गुप्त B. राम गुप्त C. चंदर गुप्त प्रथम D. इसकंद गुप्त इसका सही जवाब है A. समुद्र गुप्त सवाल नमबर 9 पाल वन्ष के बाद बिहार में बारवी सदी में किस वन्ष का राजी रहा था A. नुहानी वन्ष B. खिलजी वन्ष C. गुरहवाल वन्ष D. तुगलक वन्ष इसका सही जवाब है C. गुरहवाल वन्ष सवाल नमबर 10 परमान डॉल्फिन अभ्यारन या बिहार के किस जिले में है A. कटिहार B. अररिया C. मुंगेर D. राजगीर इसका सही जवाब है B. अररिया सवाल नमबर 11 तुगलक काल में बिहार की राजधानी कौन थी? A. पटना सिटी B. हाजिपूर C. नालंदा D. बिहार शरीफ इसका सही जवाब है D. बिहार शरीफ पिसले सेट में जिन्दशकूर नहीं सबसे जवाब के सही जवाब कमेंट के माध्यम से दिये उनके नाम स्क्रीन पर मौझूद है आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इसके साथ आज की इस वीडियो में आप कितनी सवालों के सही जवाब गेस कर पाएं हमें कमेंट में लिख कर ज़रू बताएं क्योंकि सब्से जवाब देने वालों का नाम हम अगले वीडियो में हमारे चैनल पर दिखाएंगे तो आज की इस वीडियो में इतना ही तब तक के लिए दीजे इजाजत नमस्कार